Hello friends, welcome to our YouTube channel. Today we are going to discuss class 7th geography chapter number 3 our changing earth. हमारी अर्थ कैसे चेंज हो रही है इसके बारे में इस वीडियो में हम इस चैप्टर में हम देखेंगे। The lithosphere is broken into number of plates known as a lithospherical plates. जो लिथोस्फीयर है, लिथोस्फीयर जो स्टोन से बना, पत्थर से बनी हुई स्पेस है, वो अलग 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 प्लेटों से मिलकर बनी गई है, बनी हुई है और इसको हम लिथोस्फीयर प्लेट्स बोलते हैं। You will be surprise to know that, तो आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी that these plates move around a very slowly. तो आपको ये जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि ये जो प्लेट्स है ना, ये हमेशा मूव करती रहती हैं और बहुत स्लोली ये क्या मूव करती रहती हैं। Just a few millimetres each year, यानी कि हर एक साल ये मिलीमीटर, मिलीमीटर बहुत थोड़ा ही ये खिसकती हैं अपनी जगह से। This is because of the movement of the molten magma inside the earth. ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो मैग्मा होता है धरती के अंदर वो मूवमेंट करता है। The molten magma inside the earth moves in a circular manner as shown in the activity. तो एक्टिविटीज़ में जैसे दिखाया गया है उसमें ये क्या करता है, मूव करता है, ठीक है, ये मूव करता है। तो ये देखते हो ये एक्टिविटी में क्या बताया गया है। Take a small coloured paper pellet and put in a beaker half filled with water. तो आपने क्या करना है, एक पेपर लेना है, कलर्ड पेपर लेना है, जिसको आपने एक बीकर में पानी के, जिसमें हाफ पानी हो उसमें कर देना है, भिगो देना है। Place the beaker on a tripod stand. Tripod यानी कि जिसके तीन स्टैंड वाले हों उसके ऊपर खड़ा करना है और उसके ऊपर गर्म, उसको गर्माइश देनी है, गर्माहट देनी है, हीट देनी है। As the water warms up, जैसे जैसे पानी गर्म होगा, you will observe that the paper pellet is moving upward along with a warm layer of the water. तो जैसे जैसे पानी गर्म होगा, ये देख रहे हो ना आप, ये देखो डार्क कलर ये ऊपर आ जाएगा, okay, layer of the water and then sinks back along with the cooler layer of the water. जैसे जैसे ये फिर अगर हम इसको बंद कर देंगे तो ये ठंडा होता जाएगा, ये दोबारा फिर नीचे चला जाता जाएगा। गर्म हो रहा है तो ऊपर की तरफ आ रहा है, गर्म हो रहा है तो ऊपर की तरफ जा रहा है, ठंडा हो रहा है तो फिर नीचे की तरफ जा रहा है। ये इस सर्कुलर शेप में जाता है। हमारी धरती भी ऐसे ही वो करती रहती है, मूवमेंट करती रहती है। The molten magma inside the earth moves in a similar manner. जो मैग्मा है हमारी अर्थ में वो भी इसी मैनर में मतलब चलता रहता है, सर्कुलर करता रहता है। The movement of these plates cause changes on the surface of the earth. तो ये जो मूवमेंट्स हो रही हैं इनसे बहुत सारे चेंजेस होते हैं हमारी अर्थ के सरफेस पे। The earth movements are divided on the basis of the forces which cause, which cause them. तो ये जो मूवमेंट्स हैं इन मूवमेंट्स को इनके फोर्स के बेस पे डिवाइड किया गया है। The forces which act in interior of the earth are called the endogenic forces. जो फोर्सेस धरती के अंदर होती हैं, इंटीरियर वाले हिस्से में होती हैं, इसको एंडोजेनिक फोर्सेस बोलते हैं। And the forces that work on the surface, वो फोर्सेस जो सरफेस के धरती के ऊपर वर्क करती हैं उनको एक्सोजेनिक फोर्सेस बोला जाता है। जैसे कि ये एवोल्यूशन ऑफ लैंडस्केप दिखाया गया है, ये अर्थ की मूवमेंट है, एक तो होती है इंडोजेनिक, एक होती है एक्सोजेनिक। इंडोजेनिक में कौन कौन सी आती हैं, तो इसमें टू टाइप्स होती हैं, एक तो होती हैं सडन फोर्सेस, एक होती है डी डिजास्ट्रॉफिक फोर्सेस। तो सडन फोर्सेस में अर्थक्वेक है, वोल्केनो है, लैंडस्लाइड्स है। और डिजास डिजास्ट्रॉफिक फोर्सेस में बिल्डिंग मूवमेंट माउंटेन्स है, ओके, जैसे वो पहाड़ बनती हैं वो है जी, एंडो एंडोजेनिक फोर्सेस की वजह से होता है ये। एक्सोजेनिक फोर्सेस में क्या होता है, इरोजनल एंड डिपोजिशनल। तो इरोजन होता है, डिपोजिशन होता है। कैसे होता है, जैसे रिवर के साथ, विंड के साथ, सी वेव्स के साथ और ग्लेशियर के साथ, ये सब मतलब एक्सोजेनिक फोर्सेस की वजह से होता है। तो ये लिथोस्फीयर प्लेट्स क्या होती हैं, the earth's crust consist of several large and small rigid irregular shaped plate slabs which carries the continents and the ocean floors. तो हमारी अर्थ पे जो यो जो स्टोन्स वाला हिस्सा है, रिजिड हिस्सा है, जो जिसको हम कॉन्टिनेंट पार्ट बोलते हैं, उसी को लिथोस्फीयर प्लेट्स बोला जाता है, उन्हीं हिस्से को। ओके, तो ये प्लेट से बने हुए हैं। Endogenic forces sometime produce a sudden movement and at other time produce a slow movement. कभी कभी ये जो एंडोजेनिक मूवमेंट्स होती हैं, एंडोजेनिक जो धरती के अंदर होती हैं, ये कभी तो बहुत तेज़ी से इनकी मूवमेंट होती है, कभी इनका बहुत स्लो मूवमेंट होती है। सडन मूवमेंट में अर्थक्वेक आ जाता है, वोल्केनो आ जाता है, जिससे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होती है over the surface of the earth, earth के ऊपर। तो ये क्या है, वोल्केनो क्या होता है, a volcano is a vent. Vent मतलब होता है opening in earth's crust throughout which a molten material erupt suddenly. तो ये आप फिगर में देख सकते हो, ये देखो अर्थ के किसी हिस्से में जैसे होल बना हुआ है, तो ये देखो जो मॉल्टन मैग्मा है बहुत गर्म है, तो इस होल के जरिए से बाहर आ जाएगा। तो ये गैसेस एंड एशेज निकल रही हैं, ये क्रैक्स हैं, ये वेंट है, ये वेंट, ये देखो, ये देखो, ये ना, ये ऐसे ये वाला हिस्से को वेंट बोलते हैं। ये लावा है, ठीक है, ये रेड रेड है ये दिखाया हुआ, ये लावा है। और ये क्रस्ट, ये क्रस्ट है पार्ट, ये मेंटल पास पार्ट है, ओके। ये मैग्मा चैम्बर है, यहाँ पे ये रेड दिखाया गया, ये मैग्मा चैम्बर है। तो ये आप ध्यान से देख सकते हो, ये वोल्केनो है। तो ये क्या है?
वर्ड ओरिजिन की बात करेंगे हम तो एंडो, एंडो का मतलब होता है इनसाइड, एंडोजेनिक, जेनिक का मतलब होता है ओरिजिन, ठीक है। एंडोजेनिक यानी कि वो जो जिसका ओरिजिन अंदर से हो रहा है। एक्सो मतलब होता है आउटसाइड, ओरिजिन का मतलब, मतलब इन एक्सो ओरिजिन से क्या मत बन गया, एक्सो ओरिजिन जो बाहर से जो, अ, किसी चीज़ का ओरिजिन हो रहा है उसको बोलते हैं। Then similarly when the lithosphere plates move, जैसे हमने बात की कि ये दो, ये जो लिथोस्फीयर प्लेट्स है ये बहुत स्लोली स्लोली मूव करती रहती हैं। The surface of the earth vibrates, तो जो सरफेस है हमारी सतह है ऊपर वाली ज़मीन की वो भी वाइब्रेट करती है। The vibration can be travel all around the earth, तो ये जो वाइब्रेशन है पूरी धरती पे हम महसूस कर सकते हैं। These vibrations are called the earthquakes, तो इन्हीं अर्थक्वेक्स को, इन्हीं जो वाइब्रेशंस को हम अर्थक्वेक्स बोलते हैं। The place in the crust where the movement start is called the focus, जहाँ से ये जो शुरू हो रहा है अर्थक्वेक मूवमेंट शुरू हो रही है उसको हम फोकस बोलेंगे। Okay, the place on the surface above the focus is called the epicentre, तो जहाँ से ये मतलब शुरू हो रहा है उसको तो हम बोलते हैं फोकस, जैसे यहाँ से शुरू हो रहा है तो ये focus. This is the where the earthquake occurs, it is the origin of the सी, सी सेस्मिक एनर्जी। तो उसके ऊपर वाला जो सबसे ऊपर वाला जो हिस्सा है तो इसको एपीसेंटर बोला जाता है। Vibration travel outward from the epicentre, तो ये जो वाइब्रेशन है ये सेंटर है तो ये इधर ये जा रही हैं, ये देखो आप, ये मतलब जाती हैं आउटवर्ड स्पेस की तरह जाती हैं। Greatest damage is usually closer to the epi, epicentre, जितना क्लोजर, जो क्लोजर एरिया होगा उस पर ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होगा। And the strength of the earthquake decrease away from the centre, जैसे जैसे दूर ये सेंटर से जो जो इलाके दूर हैं उस पर डिस्ट्रक्शन भी कम होगा, यानी कि उस पर कम इफेक्ट पड़ेगा। तो ये हम देखते हैं, take a container, fill it with the water and close it with the lid. तो आपने एक कंटेनर लेना है, उसमें पानी भरना है और उसको एक ढक्कन से बंद कर देना है। Put the water to boil, तो उसको अपने पा-, पानी को ना बॉयल करने उबाल, उबालना है। Now put some peas, तो उसमें थोड़े से peas, spoon and beads on the top of the lid. तो लिड के ऊपर आपने क्या करना है, लिड के ऊपर आपने क्या करना है, उस ढक्कन के ऊपर थोड़े से पीस हो गए, स्पून हो गया, स्पून चमचे हो गए, बीज मोती वगैरह उस लिड के ऊपर रखोगे। व्हाट डू यू नोटिस, आपने क्या नोटिस किया? As the water boils the lid begins to shake, तो ये वो देखोगे उस वो भी हिलने लग जाएगा जो वो ढक्कन है, है ना।
The things which you have put on the lid also vibrate, तो यो जो थिंग्स आपने रखी हैं उस लिड के ऊपर वो भी वाइब्रेट करना शुरू कर देंगी। The beads roll down and the spoon vibrate to make the sound, तो जो स्पून है वो उसकी आवाज़ आएगी, जो बीड्स हैं वो रोल डाउन हो जाएँगे वहाँ से, ठीक है। In the same manner the earth vibrates when the earthquake occurs, तो ऐसे ही होता है जैसे जब अर्थक्वेक आता है। तो अब हम बात करेंगे although earthquake can not be predicted, earthquake को हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, हमें पहले नहीं पता होता, अब अच्छे से हमें पता नहीं लगा सकते कि कब अर्थक्वेक आएगा। The impact can be certainly minimise, मगर फिर भी इसके इम्पैक्ट मिनिमाइज्ड किए जा सकते हैं अगर हम पहले ही इससे प्रिपेयर हो जाएँ। Some common earthquake prediction methods adopted locally by a people include studying animals behavior. तो लोग क्या करते हैं, तो एनिमल्स को स्टडी करो कैसे, जब fish in the ponds get agitated, snake come to the surface, तो जो फिश होती हैं, मछलियाँ होती हैं, उनको पहले ही पता लग जाता है, उनके बिहेवियर को हम देखकर स्टडी कर सकते हैं कि कुछ भी गड़बड़ होने वाली है, तो वो, वो भी थोड़ी सी उत्सुक हो जाती हैं, स्नेक्स भी सरफेस पे आने शुरू हो जाते हैं। अर्थक्वेक का केस स्टडी में आप देखते हैं अर्थक्वेक हिट्स भुज। भुज क्या है? A massive earthquake measuring 6.9 on a Richter scale hit Bhuj town on 26 जनवरी 2001। 2001 में रिक्टर स्केल भुज टाउन पे ऊपर ये, ये इस 6.9 रिक्टर स्केल का मेजर किया गया अर्थक्वेक। इससे हुआ क्या, तो वो हुआ क्या, स्कूल वर्स अफेक्टेड, तो स्कूल बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुए। At least seven hundred ninety, sorry, nine hundred seventy one student and thirty one teachers are feared to have lost their lives following the collapse of the school building. School की जो बिल्डिंग्स थी वो कोलैप्स हो गई, यानी कि वो गिर गई, जिसकी वजह से नौ सौ इकहत्तर बच्चे और इकतीस टीचर्स की डेथ हो गई। और थर्ड क्या है, जब भीजू, Bhuj, Bhuj relief efforts blight, blighted. The 3 days after the quake concern rose about, uh, food, blankets and medical supplies not reaching everyone. तो ये देखो भाई, अब हर वहाँ पे क्या अर्थक्वेक आ गया है, तो वहाँ पे हुआ क्या, ज़्यादा अर्थक्वेक आने की वजह से, भूकंप आने की वजह से वहाँ पे लोगों का सब कुछ सत्यानाश हो गया है। वो उनको अब ज़रूरत है, फूड की ज़रूरत है, ब्लैंकेट की ज़रूरत है, मेडिकल सप्लाईज की ज़रूरत है, मगर वो भी लोगों को हर एक को नहीं मिल रहा था। फोर्थ क्या है, destruction of the Bhuj. Destruction हो गई थी भुज की। Phone lines, water pipes, power station, transmission lines were knocked down, सब कुछ मतलब ख़राब हो गया था, बंद हो गया था। वाटर सप्लाई क्या, इलेक्ट्रिसिटी क्या, सब कुछ पाइपलाइन ये सब कुछ ख़राब हो गया था, बंद हो गया था भूकंप की वजह से। Fire in the city, city में फायर भी लग गई थी। Hundred of the fires Started as a charcoal cookers overturned, तो जो चारकोल कुकर्स है वो ओवरटर्नड हो गए थे, जिसकी वजह से बहुत से हिस्सों में आग भी लग गई थी। Energy sorry emergency declared in a quake zone, तो क्वेक जोन में ये इमरजेंसी भी डिक्लेयर कर दी गई। The president declare a state over the emergency, तो इस स्टेट में इमरजेंसी लगा दी गई थी उस समय 2001 में। Okay, CM's appeal to the centre, तो सीएम जो सीएम मतलब chief minister. Gujarat appeal for the financial help, तो जो गुजरात फाइनेंशियल हेल्प के लिए अपील कर रहे थे। The chief minister for the of the Gujarat launch an appeal for the centre to deal with the disaster, तो उन्होंने अपील लगाई थी कि उनसे सेंट्रल गवर्नमेंट से कि हमारी मदद की जाए इस दुखदाई घटना में। तो इसमें एक्टिविटीज़ में देखते हैं, read the earthquake a case study given in the form of headlines that appeared in the newspaper after the quake, तो ये केस स्टडी हमने देख ली है। Okay, arrange the events in a right sequence of their happening. Image if a quake suddenly shook in the mid of the school day, what would you like, uh, you go for safety. अगर आपके स्कूल में आ जाए तो आप क्या करोगे, ये बोला गया। ये देखो ऐसे डिस्ट्रक्शन हो जाता है। Destruction caused by an earthquake in Gujarat, Gujarat में ऐसे डिस्ट्रक्शन हो गया था इसकी वजह से। तो ये देखते हैं हम ये क्या है। An earthquake is a measured with a machine called a seismograph. Seismograph के जरिए से ये एक मशीन होती है जिससे हम अर्थक्वेक को मेजर करते हैं। The magnitude of the earthquake is measured on the Richter scale. Richter scale scale के ऊपर इसको मेजर किया जाता है। An earthquake of a 2.0 और less can be felt only by little. जो 2.0 और इससे थोड़ा सा कम है, इसको थोड़ा सा महसूस किया जा सकता है कि भी अर्थ भी अर्थ के अंदर कुछ मूवमेंट हो रही है, अर्थक्वेक आया है। An earthquake over 5.0 can cause a damage from a things falling. अगर 5.0 पे आ गया भाई, इतना मेजर किया गया, यानी कि इतने स्केल पे आया अर्थक्वेक, तो क्या जी जो हम आपका सामान है, जैसे कोई भी स्लेब पे पड़ा है, कोई भी टेबल पे पड़ा है, वो सारा गिरना शुरू हो जाएगा। सिक्स पे 6.0 और a highest magnitude is a consider considered very strong. तो ये 6.0 बहुत ज़्यादा खतरनाक, बहुत ज़्यादा हाईली स्ट्रॉन्ग ये डिस्ट्रक्शन करता है। ये 7.0 is the classified as a major earthquake. तो 7.0 बहुत मेजर यानी कि बहुत बड़ा अर्थक्वेक होता है, बहुत ज़्यादा नुकसान होता है इसकी वजह से। अर्थक्वेक प्रिपरेशंस, प्रिपरेशंस क्या कर सकते हैं अर्थक्वेक से पहले पहले, तो क्या क्या कर सकते हैं ये भी देखते हैं हम। Sorry, where to take a shelter during an earthquake. तो क्या जी हमने कहाँ पे शेल्टर लेनी है, कहाँ पे जाना है अगर अर्थक्वेक आ जाए तो।
सेफ स्पॉट, सेफ जगह पे जाना है। अंडर किचन काउंटर, जो किचन का जो काउंटर है उसके नीचे जा सकते हो, टेबल और डेस्क के नीचे जा सकते हो। Against and inside corner wall, corner wall के पास खड़े हो सकते हो क्योंकि कॉर्नर में इतना ज़्यादा डिस्ट्रक्शन नहीं होता, अगर होएगा तो बीच में ज़्यादा इंस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन होगा। स्टे अवे फ्रॉम, आपने दूर रहना है किससे, फायर प्लेसेस से, एरिया अराउंड अ चिमनी से परे रहना है, विंडो से परे रहना है। That shutter including the mirrors and a picture frame, picture के फ्रेम जो इसमें शीशे होते हैं वो वाली खिड़कियों से अपने दूर रहना है। बी प्रिपेयर्ड, आपने प्रिपेयर कैसे रहना है। Spread awareness among your friends and family members and face any disaster confidently. तो आपने अवेयरनेस फैलानी है लोगों के बीच में इसके रिगार्डिंग। तो आगे मेजर लैंडफॉर्म्स के बारे में हम बात करेंगे। मेजर लैंडफॉर्म्स के बारे में, ये जो मेजर लैंडफॉर्म्स हैं इसके बारे में अब हम देखेंगे। Major landforms, The landscape is being a continuously worn away by a two processor. जो लैंडस्केप है वो कंटिन्यूसली होती रहती है टू प्रोसेस से। एक होती है वेदरिंग, एक होता है इरोजन। वेदरिंग क्या होती है? Is a breaking up of the rocks on a earth surface. Weathering होता है वो जो रॉक्स है धरती की सरफेस के, उसका टूटना। और इरोजन क्या होता है? Is the wearing away of the landscape is by different agent like water, wind and ice. तो ये क्या होता है, ये जो, अ, यही ब्रोकन पीसेस होते हैं इसको पानी के ज़रिए, वाटर के ज़रिए और आइस के ज़रिए डिफरेंट डिफरेंट, ए, प्लेस पे लेके जाने को बोलते हैं erosion. Okay, the eroded material is carried, uh, carried away and transported by a water, winds etcetera and eventually deposit. तो इनको कैरी कर लिया जाता है, विंड्स अपने साथ अपना मिट्टी कितना लेके आती है, मिट्टी लेकर आती है, है ना, तो वो विंड, पानी, ये सब कुछ लेके आते हैं अपने साथ, इतना जो सामान है मिट्टी घट्टा लेकर आते हैं वो अपने साथ और डिपॉजिट कर देते हैं। This process of erosion and the deposition create a different land, landforms on the surface of the earth. ये जो पहले तो, अ, वहाँ से इरोजन मतलब वहाँ से लेकर आए, डिपोजिशन मतलब कहीं पे वहाँ पे मतलब फैला दिया, कहीं से लेके आना कहीं पे दे देना। तो ये इस प्रोसेस से हमारी धरती के सरफेस पे अलग-अलग लैंड फॉर्म्स बनते हैं, तो इसी के बारे में हम देखेंगे। तो ये देख लेते हैं डू यू नो में there are thousand of small waterfalls in the world. बहुत वाटरफॉल्स हैं हमारे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में। The highest waterfalls is Angel Falls of a Venezuela in South America. South America में जो एंजल फॉल्स है वेनेजुएला में, वो सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है। The other waterfalls are a Niagara, Niagara Falls located in the border between Canada and the USA and in North America is, uh, And Victoria Falls on the border of the Zambia and the Zimbabwe in Africa. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइजीरिया फॉल्स, ये देख रहे हो कितनी सुंदर है ना, ये कुदरत में कितनी ब्यूटी है। वर्क ऑफ रिवर, रिवर के क्या वर्क्स हैं, क्या देखते हैं इनके बारे में देखते हैं। The running water in the river erodes the lands, landscape. तो जैसे जैसे पानी बहता है तो ये अपने साथ इरोड करता है, सामान इरोड करता है, उसको खारता है, है ना। When the river tumbled at a steep angle over very hard rocks और a down a steep valley side is called a waterfalls. तो ये देखो, बहुत देखो, पहले तो ये देखो ऐसे ऐसे जा रही थी, ये देखो ये इतनी जहाँ पे पानी बरस रही है, देखो पहले तो इतना सारा एरिया ऐसे ही था, जब ये पानी आता गया यानी कि ये सारा इरोड करके वो ले गए हैं, ये यहाँ से सारा इरोड कर लिया गया है इस रॉक को। ये हार्ड रॉक है, ये सॉफ्ट रॉक, रॉक है, undercut by the power of water. तो ये जो, ये जो सॉफ्ट है ना, सॉफ्ट वाला पार्ट है रॉक का, वो उसको कट करता जाता है पानी और अपने साथ लेके जाता रहता है। ओके, तो as the river enters the plain it twists and turns forming large bends known as a meanders. तो क्या जी, जैसे जैसे जब पानी प्लेन्स एरिया में जाता है तो क्या होता है, तो वो बेंड लगाता रहता है। ये देखो बेंड लगते रहते हैं, उसको मिएंडर बोलते हैं। ये जो बेंड्स होते हैं तो ये देखो फ्लड प्ले, प्लेन्स होते हैं, ये देखो ये बड़े बड़े, ये देखो ये, ये देखो अलग अलग से, ये इसको मिएंडर बोलते हैं। ओके, और ये कभी-कभी ऐसा होता है ना, ये जो मिएंडर होते हैं इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं और ये अलग से, अ, अलग अपना रास्ता अलग बना लेते हैं। ये देखो पहले ये इतना बड़ा था, मैं दिखा देती हूँ आपको करके। ये सपोज करो पहले ये इतना बड़ा था, ये देखो इतना बड़ा था, तो मिट्टी आती गई तो मिट्टी ने यहाँ पे, अ, ब-, मिट्टी जहाँ पे जमा होती गई और ये जमा होती गई तो रा-, पानी ने रास्ता इधर को ले लिया। तो ये, ये देखो फिर क्या हुआ, जब ये हुआ तो ये अलग से ही एक अलग पानी का बन गया जिसको ऑक्सबो लेक बोला जाता है। ठीक है, तो ये ऐसे बनते हैं अलग अलग लैंड फॉर्म। तो मिएंडर का मतलब समझ में आ गया। Due to the continuous erosions and the deposition along the sides of the meander, the ends of the meander loops come closer and closer. तो जो लूप्स हैं वो क्लोजर ज-, नज़दीक नज़दीक आते रहते हैं। ठीक है, ये देखो पहले तो ये बहुत दूरी पे थे, तो ये देखो ये बहुत दूरी पे थे, पहले ऐसे थे, फिर जैसे जैसे पानी होता ये मतलब और ये देखो ये मतलब और गुलाई में जाते रहते हैं, यानी कि नज़दीक आते रहते हैं। तो कभी समय ऐसा आता है ये इतने नज़दीक, ये देखो इतने नज़दीक आते हैं, इतने नज़दीक आते हैं। कभी समय तो ऐसा ही आता है कि ये देखो ये ऐसे ही ऐसे ही हो जाएंगे, ऐसे ही। तो फिर ये देखो फिर ये जब ऐसे होंगे ना तो फिर पानी ना यहीं से रास्ता बना लेगा, ये अलग ही हो जाता है हिस्सा, ऐसे होता है।
Okay, I hope you understand. तो ये जो लूप्स कट हो जाते हैं, कट, कट ऑफ लेक बन जाते हैं, जिसको हम ऑक्सबो लेक बोलते हैं, जैसे कि मैंने आपको समझाया है अभी। At time the river overflow its bank, कभी कभी ना ये बैंक से अपने किनारों से भी बाहर हो जाता है रिवर का पानी, this leads to the flooding of the neighbouring area, जिससे ना हड़ आ जाता है, अ, मतलब पानी पानी आ जाता है नेबरिंग एरिया में, जो आसपास के एरियाज होती हैं। As its floods it deposit layer of the fine soil and other material called the sediments along its bank. तो अपने ये जो बैंक से जो अपना इनका, अ, इन्होंने इकट्ठा किया है सामान, सेडिमेंट्स इकट्ठे किए हैं, वो वहाँ पे म-, रख देते हैं, बिछा देते हैं। This lead to the formation of the flat fertile flood plain. तो इससे क्या बनते हैं, फ्लड प्लेन्स बनते हैं, यानी कि जो हम अपने साथ जो नदी मिट्टी वगैरह लेके आई थी वो एक प्लेस पे जहाँ पे जमा करती है उसको हम फ्लड प्लेन्स बोलते हैं। तो आगे है फ्लड प्लेन के बाद the raised bank are called the levees. जो लीव्स क्या होती हैं, देखो जी, ये देखो, अब ये देखो जहाँ पे पानी, ये देखो पानी है, ये तो यहाँ पे पानी बह रहा है, और ज़्यादातर ये देखो जहाँ पे ज़्यादा मिट्टी इकट्ठी हो गई है, ये एरिया देखा है ना हमने, वो अपने आप ज़्यादा ही मिट्टी इकट्ठी हो जाती है तो उसको लीव्स, लीवीज बोलती हैं, लीवीज बोलते हैं उनको हम। As the river approaches the sea, जैसे जैसे जो रिवर है वो सी पे पहुंचती है, the speed of the flowing water decrease, जो स्पीड है पानी की वो डिक्रीज यानी कि कम होती रहती है। And the river begins to break up into the number of streams called distribute. तो ये देखो अब क्या होता है, पहले तो तेज आ रही थी, जैसे आना शुरू किया तो बहुत तेज़ी से आ रहा था पानी, अब क्या जी जैसे जैसे भी समुंदर के पास आ रही है तो उसका, अ, स्पीड भी कम होती रहती है और वो अलग से अपने डिस्ट्रीब्यूट्स बनाती रहती है, अलग से, अ, ब्रेक होती रहती है। ओके, मेन रिवर के अलग अलग पार्ट्स बन जाते हैं। The river become a slow, so slow that it begins to deposit its, its load. तो इतनी स्लो हो जाती है, जो इसका लोड होता है ना इस रिवर में, जो भी मिट्टी घटा अपने साथ लेके आई है वो डिपॉजिट करना शुरू कर देती है, यानी कि वहाँ पे बिछाना शुरू कर देती है। Each distributed, uh, distributary forms its own mouth. तो हर एक डिस्ट्रीब्यूटरी का अपना माउथ होता है, ठीक है। The collection of the sediments from all the mouth form a called delta. तो इसी को हम डेल्टा बोलते हैं, ये जो माउथ, माउथ्स होते हैं। ये देखो आप ध्यान से देख सकते हो। तो ये देखो रिवर आ रही थी, ये मेन रिवर थी, धीरे धीरे ये है समुंदर, तो ये देखो अलग अलग डिस्ट्रीब्यूटरी बना ली, ये, अ, ये जो अलग अलग निकल रहे हैं ना, ये, अ, डिस्ट्रीब्यूटरी है, ये डेल्टा, ये देखो डेल्टा की एग्जांपल है, ये अपने अलग अलग माउथ बना लिए। ये देखो ये माउथ है, ये उनका अलग से माउथ है, ठीक है। ये देखो ये अलग से माउथ है, ये माउथ बोलेंगे हम इनको, ठीक है।
आगे है work of sea waves. Sea waves के क्या काम है? सी में भी वेव्स होती हैं, उनके क्या काम है? The erosion and the deposition of the sea waves gives a rise to the coastal landform. जो कोस्टल, जो कोस्टल क्या होता है? समुद्री किनारे, समुद्री तट, उसके लैंडफॉर्म में राइज करते हैं ये जो वेव्स होती हैं। Sea waves continuously strike at the rocks. ये जो सी वेव्स हैं, ये जो रॉक्स हैं, चट्टाने हैं, उनके साथ कंटिन्यूसली स्ट्राइक होती रहती हैं। क्रैक्स डेवलप, जिसके क्रैक बनने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। Over time they become a large, समय समय के साथ ये क्रैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और बहुत ज़्यादा चौड़े हो जाते हैं, वाइडर हो जाते हैं। Thus hollow like a caves are formed on the rock. तो हॉलो यानी कि ऊपर, जैसे ये देखो ये पूरी रॉक थी, यहाँ पे लहरें पड़ती गई, लहरें पड़ती गई, तो यहाँ से पहले तो वो आ गई, फिर हुआ क्या भाई यहाँ पे ये सारा खाली हो गया ये वाला, और सिर्फ रह गया ये वाला, ठीक है। तो इससे ये इसको ये बन गया। They are called sea caves, इनको हम सी केव्स बोलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ये सी केव्स ऐसे, ये देखो केव्स जैसे गुफ-, गुफाएं होती हैं, गुफाएं, ठीक है। ये ऐसे थोड़ा सा जैसे रहना बसेरा होता है ना, गुफाएं बननी शुरू हो जाती हैं, ओके। तो as that cavities come a bigger and a bigger, only the roof of the caves remains, thus forming a sea arches. तो फिर क्या, फिर क्या होता है, तो पहले तो केव्स बनती हैं, तो घर सा बन जाता है, बीच में से निकल जाती है मिट्टी वगैरह जो भी उसमें सामान होता है। धीरे धीरे टाइम टू टाइम वो जो सी केव्स है ना वो आर पार दिखने लग जाती हैं, सिर्फ ऊपर वाला हिस्सा बच जाता है जिसको हम बोलते हैं सी आर्चेस बोलते हैं। Further erosions break the roof and only only walls are left. कई बार ऐसा भी सिर्फ, सिर्फ दीवारें ही खड़ी रह जाती हैं। These wall like a features are called the stacks. तो ये देखो आप बहुत अच्छे से आपको बताया गया है सी केव्स। ये देखो सी केव्स ऐसे बनती हैं और उसके बाद ये सी आर्चेस हैं और ये स्टेक्स हैं, ओके। ये ऐसे दीवार ही रह जाती हैं बहुत समय, तो ऐसा जन के ऊपर वाला हिस्सा भी जाता रहता है, ओके। तो ये ऐसे बनते हैं। The steep rocky cold, the steep rocky coast rising almost vertically above sea water is called sea cliff. तो सी क्लिफ बोलते हैं जो उसमें जो सी वाटर में एक वर्टिकली खड़ा होता है उसको। The sea waves deposit sediments along the shores forming beaches. तो ये इससे बीचेस बनते रहते हैं। बीचेस तो होता है ना, बीचेस जो शीर्ष तौर पे थोड़ी सी हाई प्लेस होता है, स्लोप बना लेते हैं इस टाइप के, ओके। वर्क ऑफ आइस, अब हम देखेंगे आइस के क्या काम है। Glaciers are rivers of ice. तो क्या जी ग्लेशियर क्या है, ये नदियां हैं बर्फ की नदियां हैं। Which too erodes the landscape by bulldozing soils and stones of expose solid rock below. तो ये भी क्या करती हैं, अपने साथ इरोजन इरोड करते रहते हैं। सोइल हो गए, जिसमें स्टोन हो गए, ये सब कुछ वो अपने साथ बिलो कर, इरोड करते रहते हैं। Glacier carved out deep hollow, तो ये ग्लेशियर्स भी क्या करते हैं, बड़े बड़े हॉलो बना लेते हैं। एज द आइस मेल्ट, जैसे जैसे आइस है जो बर्फ़ है पिघलती है, they get filled up with water, तो वो पानी से भर जाते हैं और ब्यूटीफुल लेक्स क्रिएट करती है माउंटेन्स में। The material carried by the glacier, जो मटेरियल लेके आए हैं ग्लेशियर्स, जैसे कि रॉक है बड़े बड़े और small small sand silt gets deposit, वो भी उस वो पानी के साथ चलने शुरू हो जाते हैं। These deposits are called the glacier moraines, तो इनको ग्लेशियर मोरेन्स बोलते हैं, जो वो अपने साथ लेके आते हैं। ये देखो देख रहे हो ना आप, ये है ग्लेशियर, बर्फ के पहाड़। तो आगे हम देखेंगे वर्क ऑफ विंड, विंड का क्या काम होते हैं। Have you ever visit a desert, तो आप कभी डेजर्ट में गए हो? Try to collect some a picture of the sand dunes, तो आपने सैंड डून्स की पिक्चर कलेक्ट करनी है। An active agent of the erodes and the deposit in the desert is wind, तो विंड बहुत ज़्यादा बड़ा आ, काम करता है डिपॉजिट और इरोजन का रेगिस्तान में। In desert you can see rocks in the shape of the mushroom, तो आप मशरूम के शेप की देखोगे रॉक्स देखने को मिलेंगी, जिसको मशरूम रॉक्स बोला जाता है। Wind erode the lower section of the rock more than a upper part, तो जो जो विंड है ना, विंड वो जो नीचे वाला हिस्सा होता है एक रॉक है, तो वो सिर्फ यहाँ से अपनी मिट्टी फैलाती रहती है, जिससे यहाँ से कम होता रहता है ये वाला हिस्सा, और सिर्फ ऊपर से रह जाता है, जिससे ये एक मशरूम के साइज बन जाता है, जिसको मशरूम बोलते हैं, रॉक्स बोलते हैं। तो जो विंड है वो सिर्फ जो नीचे वाला पार्ट है उसको अपने उड़ा के लेके जा, जा लेके चलती है। It lifts and transport sand from one place to another, तो एक प्लेस से दूसरी प्लेस तक जाती रहती है वो sand. When it stops blowing the sand falls and get deposit in a low hills, तो जहाँ पे लो हिल्स हैं, जहाँ पे ये जो मिट्टी अपने साथ उड़ के लेके उड़ा के लेके आई है हवा, तो वहाँ पे ये फेंक देती है। तो स्ट्रक्चर बनते हैं। These are called sand dunes, तो इनको सैंड ड्यून्स बोलते हैं। When the grain of the sand are very fine and light, जब ये जो ग्रेन्स होते हैं सैंड के वो बहुत ज़्यादा फाइन और फाइट हो, लाइट होते हैं, the wind can carry it, तो ये इसको ना बहुत इजीली कैरी कर सकती है wind for long distance, very लंबे लंबे रास्ते तक। When such sand is deposit in a large area, अब ये एक एरिया पे बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो गई तो इसको हम लोइसिस बोलते हैं। Large deposit of the loesses is found in China. तो चाइना में हमें बड़े बड़े लोइसिस देखने को मिल सकते हैं। ये देखो ये बनते हैं, ये होती हैं सैंड ड्यून्स, ठीक है जी। ये देखो कितनी कितनी मिट्टी एक एक जगह पे ब-, अ, कहीं पे कम है कहीं पे कहीं ज़्यादा है, इस तरीके के ड्यून्स बनते हैं। तो ये जो चैप्टर है हमारा हमने कर लिया है इसको कंप्लीट। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है इस चैप्टर में then you can comment, I will definitely solve your problem. Thanks and God bless.